नश्कार मित्रों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल स्वरान अकाडमी क्लासेस पर जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो आज हम बात करेंगे इस वीडियो में वो भारती सेना भरती रेली का नूटिफिकेशन जो है वो जारी किया गया है इसकी रेजिटेशन करने की जो डेट है उसकी लास्ट डेट जो आपके सामने है यहाँ पर आप देख सकते हैं यहां पर वो जह 13 फरवरी है यानि यह 13 फरवरी 2021 है इसके last date और registration हो रहे हैं इस समय तो आईए इसके बिग्यापन को देखते हैं कि कौन-कौन लोग registration कर सकते हैं और कौन नहीं कर सकते हैं तो इस पूरे वीडियो में आप सुरा से अंतक देखिए और अगर इसी तरीके से job से related admission से related आपको information चाहिए regular interval पर चाहिए हर तरीके की information चाहिए तो आप मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें क्योंकि इस channel का उद्देश सिर्फ इतना ही है कि आपको कोई भी government job से वंचत ना रहें और कोई भी आपका admission छूटने ना पाए यानि आपको information ना मिले इस वज आप हमाई चैनल को subscribe कर लीजिए like करिए और अगर किसी भरती के बारे में आपको जानना है तो comment box में comment करिए देखी यहाँ पर जो है आपके सामने इसका विज्यापन है कि army recruitment rally notification for the recruiting year 2021 at इंद्रा गांधी sports stadium यू एन ए एच्पिया नी हिमाश्चल प्रदेश एक मार्च दो हजार 21 से 16 मार्च दो हजार 21 यह जो एक मार्च दो हजार 21 से लेके 16 मार्च के मद्ध जो यह होना है recruitment इस्टेडियम में उसके लिए आपको registration पहले करना होता है आप देखिए यहाँ पर आपको यह date दी गई कि कब से कब यह होना है अब इसके लिए कौन से eligible candidates होंगे तो वो male candidates के लिए eligible होते हैं आप समझ लीजिए और इसके लिए आपको जो registration करना है आप देखिए कि जो registration general duty and soldiers clerk SKT इसके लिए होना है यह open हुआ है link वो 31 December से लेके 13 February 2021 तक जो है यह recruitment हो रहा यहाँ पर और आप देख सकते जी सी ओ यानि religious teachers या जूनियर कमिंशन्ट officers के लिए भी यहाँ पर recruitment किया जा रहा है तो यह तो directly आपको form के बारे में बता दिया गया आपका जो admit card इस पूरे particular registration करने के बाद जब आपको available होगा वो अपके mobile या email के थूँ यहां से 15 February के बाद जो है release होना सुरू हो जाएगा तो यह चीज़ हो गई आगे बात करते हैं इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि general duty के लिए जो है 75 साल से 21 साल के मद्ध होना चाहिए डेटा बर्त आपकी इसके बीच में लाई करनी चाहिए यह जो डेटा बर्त है आपकी आप देख सकते हैं 1 October से 1999 से 1 April 2003 के बीच में होनी चाहिए और आपके पास योगिता क्या होनी चाहिए आपक्षा 10 पास हो और 45% से उपर हो आप ब होना चाहिए आपको यहां साइंस आर्ट कावमर्स में 60% का एग्रिगेट होना चाहिए यह चीज हो गई इसी तरीके से जी सी ओ रिलीजिस टीचर्स के लिए है एच एवी ऐसे के लिए है तो यह आपको जो वेफसाइट है किस पे जाकर लिंक आपको करना तो यह www.joinindianarmy .inc.in पर आपको यह चीज़ें आपको available होके मिलेगी तो यहां पर यह बात हो गई आगे बात करते है इसकी अब जो यह विग्यापन है इस विग्यापन को कहां से डाउन mim करना है कहां अपलाई करना है इसके बारे में आईए website पर इनकी चलते है आग किसी भी browser का Google open कर लिज तैए जए चूऑएं इंडियन आर्मी आप जैसे ये लिखेंगे तो उसके बास आपको क्या करना है हाँ पर आप सरक्ष कर दीजिए जैसे उसकिंगरिणे तो आपको इसकी website पर चले जाएंगे देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके का interface खुलेगा आप यहाँ पर capture भर दीजिए जो आपको दिया गया है यहाँ पर यहाँ पासानी से capture भर सकते हैं इस जगे पर भर दीजिए और भरने के बाद जैसे ही आप को जो है यहाँ पर detail मिल जाएगी आप इसमें capture भर दीजिए 777-410-2710 और फिर इंटर website जैसे करेंगे आप इसकी website पर आसानी से पहुन जाएंगे देखिए आपके सामने website यह open हो गई है इसको scroll करके आप नीचे के तरफ जब जाएंगे तो आपको देखिए यहाँ पर ऑफिसर सेलेक्शन के लिए जैसी वो और मिलेगा और यहाँ login करने के लिए आपको यहाँ पर देखिए इस जगे पर side में आपको जब नीचे scroll करेंगे तो आपको यहाँ पर अब यहाँ पर view all है देखिए यहाँ पर जो हम बात करते हैं जिस notification की उपन नोटिफिकेशन यहीं स्टार्टिक में ही आपको दिया है आप इससे डाउनलोड कर लिजी army recruitment rally notification at una hp from 0 March to 16 March इसी के हम बात कर रहे हैं apply करने के लिए registration करने के लिए आप इस रगे पर जाएंगे और यहाँ से आप registration कर सकते हैं जिससे हमने इसको ok किया और आपको registration का form खुल जाएगा आप वहाँ से registration आसानी से कर सकते हैं जो भी registration आपको यहाँ पर करना है देखिए यह site आपकी open हो रही है इस तरीके से देखिए यह site आपकी open हो गए हिंदी और इंग्लिस दोनों में terms conditions लिखी है आप continue यहाँ से कर दीजिए जैसे हैं आप continue करेंगे आपके सामने personal detail का form खुल के आजाएगा आप इसमें एक एक detail आप आसानी से भर सकते हैं mobile number email address दोनों बहुत accurate भरने हैं data birth, mother's name यह सब चीज़े बहुत carefully भरने जिन पर star बना है उन्हें आप बहुत carefully भरिए और mobile और email से ही आपको एक contact करेंगे तो इसलिए यह बहुत accurate होने चीज़े जिसको आप बार बार open कर सके submit कर देंगे आगे का आपका personal details, educational qualifications, photos, signatures यह सब आपसे मांगेगा आप एक करके भरते चले जाएए, submit कर दीजी यही आपका registration होगा तो उम्मित करता हूँ आप आसानी से इन सब चीज़ों को कर पाएंगे, registration कर पाएंगे अगर और भी कोई समस्य आपको आती है तो comment box में नीचे जरूर लिखिए जिससे मैं आपके help कर सकूँ और अगर कोई सुझाओ है, कोई और latency के बारे में जानना चाहते हैं, बिल्कुल comment box में लिखिए मैं पूरी कोस्स करूँगा उस पे वीडियो बनाने की अब मिलते हैं आपके सुझाओं के साथ किसी और वीडियो में धन्यवाद, जय हिन, जय भारत